Elon Musk और उनके भाई और उनकी बहन को मोस्ट ऑफ the time उनकी मदर Maye Musk के साथ ही पिक्चर्स में देखा जाता है, but why not with their father? Well unfortunately ऐसा इसलिए है क्योंकि Elon और उनके भाई बहन का रिलेशन उनके फादर के साथ अपनी मदर की तरह स्वीट एंड सिंपल होने की जगह काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। Elon Ke Father Errol Musk कहने को तो एक अमेजिंग इंजीनियर माने जाते हैं, जिसकी वजह से शायद elon musk एक अच्छे इंजीनियर बन सकें, जिसका क्रेडिट जाता है Elon Ke Father को। बट अपने फादर से इस तरह के जीन के मिलने के बाद भी Elon अपने फादर को इसके लिए बिल्कुल भी क्रेडिट नहीं देते। इनफैक्ट Elon एक इंटरव्यू में अपने फादर को डिस्क्राइब करने के लिए काफ़ी अलग तरह का वर्ड इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि Elon अपने पिता को एक बुरा व्यक्ति बताते हैं। बट कोई भी बेटा अपने पिता को इस तरह क्यों डिस्क्राइब करेगा, जिसकी वजह से मे बी Elon आज वो Elon Musk बन सके हैं जिसे आज कोई भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। वेल let's see Elon अपने फादर को अपनी मदर की तरह ट्रीट क्यों नहीं करते एंड इसके पीछे का क्या रीज़न है। Errol Musk साउथ अफ्रीका के कैपिटल प्रेटोरिया में बॉर्न हुए थे, जिनके फादर आर्मी में सार्जेंट थे और उनकी मदर की फैमिली को उनकी नॉलेज के लिए जाना जाया जाता था। एरल एंड Elon की मदर मे दोनों ही सेम एरिया में रहा करते थे एंड जिस तरह अपने नेबरहुड में सभी लड़के सबसे प्रीटी गर्ल को जानते हैं, उसी तरह एरल भी मे के सुपर मॉडल लुक्स की वजह से उनकी ओर अट्रैक्टेड फील करते थे, जो आगे चलकर अपने लुक्स की वजह से well known fashion model and dietitian बनी। एरल एंड मे दोनों ही सेम एरिया में रहने के साथ सेम यूनिवर्सिटी भी अटेंड करते थे, जहां दोनों एक दूसरे को टाइम टू टाइम डेट करते थे। एक इंटरव्यू के अकॉर्डिंग मे कहती हैं कि Elon Ke Father उन्हें यूनिवर्सिटी के दिनों हमेशा शादी करने के लिए प्रपोजल देते रहते थे, जिस प्रपोजल को उन्हें फाइनली एक्सेप्ट करना पड़ा, ये सोचते हुए कि मे बी उनका ये डिसीजन उनकी लाइफ का सबसे अच्छा डिसीजन हो सकता है। बट इस गलती का एहसास उन्हें काफ़ी जल्द होने वाला था। Elon के बायोग्राफर को बताए इंटरव्यू में मे कहती हैं कि एरल का प्रपोजल एक्सेप्ट करने से पहले तक वो हमेशा मे को नॉन स्टॉप शादी करने के लिए मनाया करते थे। एंड यही बात सरप्राइजिंगली Elon की फर्स्ट वाइफ जस्टीन ने भी अपने इंटरव्यू में Elon के लिए बताया है। अपने पेरेंट्स की तरह ही Elon को भी अपनी फर्स्ट लाइफ पार्टनर अपने कॉलेज टाइम में मिली, जिनके साथ वो अपना फ्यूचर देखते थे। Elon एंड जस्टीन एक साथ कनाडा की एक यूनिवर्सिटी में स्टडी करते थे, जहां पर Elon जस्टीन को एवरी टाइम कॉल किया करते थे। एंड जस्टीन कहती हैं कि Elon अपनी बात मनाने के लिए कुछ भी कर सकते थे। इवन Elon की फर्स्ट वाइफ जस्टीन Elon को एक टर्मिनेटर से भी कंपेयर करती हैं, जो बिना अपनी बात मनाए शांत होने का नाम नहीं लेता।
मे और एरल के शादी के नाइन मंथ लेटर इलॉन का जन्म होता है एंड स्टार्टिंग से ही इलॉन के पेरेंट्स को ये समझ आ जाता है कि उनका बेटा किसी नॉर्मल बच्चे से काफ़ी डिफरेंट है।
He's always been a very deep thinker. When he was very small, for example, he would ask me, uh, where is the whole world?
Interview में इलॉन के पिता बताते हैं कि कैसे Elon just three to four years के होने के बाद भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पूछा करते थे, जैसे कि पूरी दुनिया कहाँ है। शुरुआती दिनों में मस्क फैमिली काफ़ी हैप्पीली साउथ अफ्रीका के कैपिटल में रहा करती थी। इलॉन कहते हैं कि उनके फादर काफ़ी हाई I Q level वाले टैलेंटेड एंड मैकेनिकल इंजीनियर हैं, जिसका बेनिफिट एरल और मे मस्क के सभी बच्चों में से सबसे ज़्यादा इलॉन को मिला। And time to time Errol अपने दोनों लड़कों को अपने साथ अपनी वर्क साइट पर भी लेकर जाया करते थे। एंड इलॉन के फादर ही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इलॉन को कंप्यूटर के वर्ल्ड से इंट्रोड्यूस करवाया। बाहर से देखने पर आपको ज़रूर लग रहा होगा कि इलॉन का चाइल्डहुड काफ़ी अच्छा था, बट अपनी बायोग्राफी में इलॉन कहते हैं कि उन्हें कई बार ऐसा लगता था कि वो अपनी लाइफ में काफ़ी सैड हैं और उनकी लाइफ दूसरे बच्चों की तरह नहीं है। इन सभी चीज़ों का जिम्मेदार elon musk अपने फादर को मानते हैं। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इलॉन जब एट इयर्स के थे तब उनके पेरेंट्स मेनली उनकी मदर ने इलॉन के फादर को डिवोर्स देने का डिसीजन लिया। एंड मे मस्क ऐसा करने की वजह errol musk के साथ अपने एब्यूसिव रिलेशनशिप की वजह बताती हैं। मे ये भी बताती हैं कि एज अ सिंगल मदर शुरुआती दिनों में उन्हें अपने बच्चों का ख्याल रखने में काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ा, जैसे कि यदि उनके बच्चों में से कोई खाने की चीज़ों को नुकसान करता, फॉर एग्जांपल मिल्क, तो उनके पास फिर से दूध खरीदने के लिए भी पैसे नहीं हुआ करते थे। अपने तीनों बच्चों का ख्याल रखने के लिए मे मस्क को एक साथ पांच तरह की जॉब्स करनी पड़ती थी ताकि वो अपने बच्चों के लिए सेकेंड हैंड क्लोथ्स एंड सस्ती खाने की चीज़ें परचेज कर सकें। आज elon musk पूरे वर्ल्ड में मौजूद रिचेस्ट पर्सन माने जाते हैं, जिनका बचपन एक स्ट्रगलिंग फैमिली में बड़े सपने देखने वाले बच्चे की तरह रहा। बट ऐसे व्यक्ति के बच्चों का बचपन कैसा होगा जिनके पास किसी भी तरह की लग्जरी को एंजॉय करने के लिए अनलिमिटेड पावर एंड फेम मौजूद है। elon musk के बिलियनर किड्स की लाइफ को हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में अच्छे से डिस्कस किया है। वीडियो का लिंक इस वीडियो के आई बटन और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अपनी मदर को लाइफ में वेरियस चैलेंजेस फेस करता देख इलॉन कई बार अपसेट हो जाया करते थे, बट फिर भी इलॉन ये सोचते थे कि उनके फादर अकेले कैसे रह रहे होंगे और उनका ध्यान रखने के लिए उनके पास कोई भी नहीं है। इस तरह की थिंकिंग की वजह से एक दिन इलॉन अपने पिता के पास जाकर उनके साथ योहानसबर्ग में रहने का डिसीजन लेते हैं, जिसका अफसोस उन्हें काफ़ी जल्द होने वाला था। इलॉन रोलिंग स्टोन के इंटरव्यू में बताते हैं, आपको कोई आइडिया नहीं errol musk किस तरह के इंसान हैं। वो कुछ भी बुरा करने से पहले उस प्लान के बारे में पूरी तरह से प्लानिंग करते हैं ताकि उनका evil प्लान पूरी तरह से सक्सेसफुल रहे।
आप जिस भी क्राइम के बारे में सोच सकते हैं, errol musk ने वो सभी क्राइम कमिट किए हैं। जब इंटरव्यू में इलॉन से एरल के उन क्राइम्स के नाम पूछे गए तो इलॉन ने इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया। बट पुलिस रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग एक बार errol musk ने अपने घर रात के समय आए कुछ घुसपैठियों को अपनी गन से शूट करके मार दिया था, जिसके बाद उन पर पुलिस केस भी हुआ। बट errol musk ने कोर्ट में ये प्रूव कर दिया कि उन्होंने ऐसा सेल्फ डिफेंस में किया था, जिसकी वजह से उन पर से ये केस हटा दिया गया। इस केस के साथ ही रिसेंटली आपको ये भी सुनने को मिला होगा कि errol musk और उनकी स्टेप डॉटर ने दो हज़ार उन्नीस में अपने फर्स्ट सीक्रेट बच्चे को बर्थ दिया। elon musk जब अपने पेरेंट्स का डिवोर्स होने के बाद कुछ टाइम अपने फादर के यहाँ रहने आए थे, उस वक्त errol musk इलॉन को कहते थे कि वो एमरल्ड माइन में काफ़ी पैसे कमा रहे हैं। इस तरह के क्लेम्स की वजह से बिजनेस इंसाइडर ने एरल की बातों पर बिलीव कर लिया एंड अपनी रिपोर्ट में उन्होंने ये तक लिख दिया कि errol musk जाम्बिया में मौजूद पचास परसेंट एमरल्ड माइंस के ऑनर हैं। And another Business Insider article में एरल कहते हैं कि उनके पास इस माइन से इतना पैसा आ रहा था कि वो अपनी सेफ को भी बंद नहीं कर पा रहे थे। But later on Elon reveal करते हैं कि उनके फादर किसी भी तरह का एमरल्ड माइन ओन नहीं करते। इवन कॉलेज जाने के लिए भी इलॉन को अपने फादर से कोई भी फाइनेंशियल हेल्प नहीं मिली, जिसके लिए उन्होंने कॉलेज जाने के लिए खुद फंड्स सेव किए एंड फाइनेंशियल हेल्प ली, जिसके बाद इलॉन को total one hundred thousand dollars का लोन लेना पड़ा। इवन इलॉन के पास इतना भी पैसा नहीं था कि वो अपनी फर्स्ट कंपनी जिप टू के इस्तेमाल के लिए एक सेकंड कंप्यूटर खरीद सकें। बेटर लाइफ और अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हुए इलॉन सत्रह साल के होते हुए कनाडा चले जाते हैं, जहां जाकर वो अपनी सिस्टर, मदर एंड अपने ब्रदर के लिए भी कनाडा शिफ्ट होने की तैयारी करते हैं। इलॉन हमेशा से ही अमेरिका जाना चाहते थे, इसलिए उनकी लाइफ में वो फर्स्ट कनाडा शिफ्ट हुए, जहां से वो आगे की तैयारी करना चाहते थे। ये सब देख कोई भी पेरेंट अपने बच्चों को ब्लेसिंग्स देते हैं, भले ही उनके पेरेंट्स अपने बच्चों से कितना ही दूर क्यों ना हो। बट कुछ अनलकी बच्चों की तरह ही इलॉन के फादर ने भी उन्हें अपनी ब्लेसिंग्स नहीं दी। इवन इलॉन के फादर ये तक कहते हैं कि इलॉन एक इडियट हैं जो इस तरह कनाडा जाकर अमेरिका जाने का सपना देख रहे हैं और तीन महीनों के अंदर इलॉन हार मानकर वापस साउथ अफ्रीका आ जाएंगे। एंड विदाउट अ सरप्राइज वो इडियट हार नहीं माना, जो आज पूरे वर्ल्ड में most innovative and successful companies को चला रहा है, टेस्ला एंड स्पेसएक्स। आज elon musk को जानने वाले ये अच्छे से जानते हैं कि इलॉन अपनी कंपनीज की मदद से कैसे ह्यूमैनिटी की मदद करना चाहते हैं, चाहे वो अर्थ पर रहने वाले लोगों के लिए बेस्ट इलेक्ट्रिक कार्स बनाकर हो या फिर प्लेनेट मार्स पर ह्यूमन सिविलाइजेशन की शुरुआत करनी हो।
But कुछ लोग ही हैं जो Elon के इन आइडियाज़ की ओरिजिन की इमेजिनेशन कर पाते हैं। एंड Elon को रियल लाइफ में जानने वाले एंड Elon की लाइफ के बारे में इंटरनेट पर रीड करने वाले हम जैसे लोग इस चीज़ का आइडिया I guess अब लगा सकते हैं कि किस तरह एक यंग बच्चे को अपनी लाइफ की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ऐसी इनोवेशन करनी पड़ी जिसका पार्ट आज हर कोई बनना चाहता है। आपको क्या लगता है, क्या Elon ने टेस्ला और स्पेसएक्स की शुरुआत अपने साथ बचपन में हुई परेशानियों की वजह से ही की, जिसने यंग Elon को आज का elon musk बनने के लिए इंस्पायर किया? इस बारे में अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। Share feedback and video suggestions in the comment section down below. Thank you for watching. Until next time.